नमस्कार दोस्तों, welcome back. आप देख रहे हैं coffee with Sumeet Jain and Ravindra Pancholi ji. रोज की तरह सुबह सुबह हम भी आ गए हैं आज, क्योंकि मुद्दे ही कुछ ऐसे थे जो डिस्कस करने आपके साथ जरूरी थे। सर पहले तो जय श्री राम,
जय श्री राम, जय भारत।
जय भारत। सर भारत की ही बात करेंगे।
आज मुझे खुशी है कि हम जैसे जय भारत बोलने लगे हैं, कई यूट्यूबर अब जय भारत बोलने लगे हैं जय हिंद के बजाय।
सर ये भारत है, हिंदुस्तान की धरती है। कई लोग बोलते हैं आप हिंदुस्तान क्यों नहीं बोलते हो, हिम्मत हो तो हिंदुस्तान बोलो। भाई घुल के बोलते हैं, ये हिंदुस्तान की धरती है, सनातनियों की धरती है।
नहीं, मैं उनको जवाब यहाँ इसीलिए देना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान नाम अंग्रेजों ने रखा था आपस में सेपरेशन करने के लिए। ये भारत रहा है पौराणिक काल से, उनको मैंने कहा था, वो कहते हैं आप डरते हो, तो भाई साहब हम जितना खुला बोलते हैं सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ, लिबरांडुओं के खिलाफ, कांग्रेस के खिलाफ, आप आ जाओ, आपको निमंत्रण देते हैं, स्वागत है आपका, आप चैनल पे आओ।
सर ये सारे वही हैं जो कुछ कर नहीं सकते। आज दो मुद्दे मैं लेके आऊंगा आपके सामने। एक है मोदी जी वर्सेस कांग्रेस, जो कल उन्होंने पूरा भाषण दिया अपना। दूसरा है हिंदू मुसलमान। लोगों को आज मुसलमानों की भी असलियत दिखाएंगे, बेधड़क, कोई चिंता नहीं। और साथ में हिंदू जाग रहा है। हमने जो मुहिम चलाई थी उसका असर मुझे धरती के ऊपर दिखना शुरू हो गया है। लेकिन सबसे पहले मोदी जी की जो स्पीच थी कल की, उसके बाद उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन कहीं ना कहीं मैंने देखा है कि मोदी जी की जो स्पीच है उसका असर कम है, लेकिन जो राहुल गांधी है उसकी जो यात्रा है सर, उसका असर इतना है कि पूरा का पूरा उत्तर प्रदेश उसके पीछे लगा हुआ था। मुझे समझ नहीं आती कि लोगों को समझ कब आएगी कि भाई पूरा यूपी उसके पीछे। मैं आपको वीडियो दिखाता हूं ताकि आपको लगे, और थोड़ा सा मुझे मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं लोगों को समझना चाहिए कि राहुल गांधी की पॉपुलैरिटी कितनी ज्यादा है। आप देखिए।
<laughs> ये हमारे व्यूअर्स देख रहे होंगे, वो समझ जाए कि राहुल कितने पूरे हिंदुस्तान में पॉपुलर है और कितनी पब्लिक उनके पीछे जा रही है। ये हमने जस्ट सार्कास्टिक वे में बोला था, आप उसको सच मत मान लीजिएगा।
सर मुझे तो हैरानी हो रही थी, और अकेला जा रहा है, उसके साथ पे कोई खड़ा भी नहीं है, वो हाथ हिला रहा है। और हाथ किसको हिला रहा है सर? दिमाग इसका सठिया गया लगता है मुझे तो।
मैंने कल भी बोला था कि सुट्टा लगाने के बाद आदमी को होश नहीं रहता कि वो क्या कर रहा है।
मुझे लगता है सर सुट्टा लगाने के बाद जो ये सूंघने वाला काम करता है सुबह शाम, वो सूंघने के बाद इसे एक जो एक एक आदमी है वो दस दस दिखते होंगे, उसको लग रहा है कि भीड़ कितनी है, आदमी एक ही था वो वहां पे जो साइड पे खड़ा हुआ था।
हम्म।
सर राहुल गांधी की ऐसी हालत।
देखिए, इसके मुगालते अभी भी दूर नहीं हो रहे हैं। मतलब ये सब, ये सारा दृश्य देख के आदमी के दिमाग की खिड़कियां खुल जाना चाहिए कि भाई मेरे को इंट्रोस्पेक्शन की जरूरत है, आत्मनिरीक्षण की जरूरत है कि यार मेरे पीछे पब्लिक क्यों नहीं है। आपको अल्टीमेटली जाना पब्लिक के बीच में। आप कहाँ जा रहे हो? साइकिल वाले के पास जा रहे हो, मोटरसाइकिल वाले के पास जा रहे हो, ट्रक वाले के पास जा रहे हो, एक एक फोटो अपॉर्चुनिटी ढूंढते हो। आपको ये पता ही नहीं है कि आपके ऑर्गेनाइजेशन में कैसी भगदड़ मची है। आपके पास आपके नेताओं से, सीनियर नेताओं से बात करने का समय नहीं है। आपके पता नहीं कौन सलाहकार है जो इसी मूर्खतापूर्ण सलाह देते हैं कि जब चुनाव का टाइम है, जब आपको सबके साथ बैठ के मंथन करना चाहिए, सीटों के बंटवारे कैसे करना चाहिए, आपने जो अलायंस बनाया है वो छोड़ के आप भटक रहे हैं आराम से। तो ये कितनी अकल है, कितना I Q level है।
सर अच्छी बात है। नहीं, अब तो सर एक एक करके, जैसे आप बोल रहे थे पहले कि एक एक करके कांग्रेसियों का सारा साथ छोड़ने वाले हैं। कमलनाथ का भी यही हाल है सर, उसका बेटा तो ऑलरेडी बी जे पी ज्वाइन कर गया है, कमलनाथ की भी उम्मीद है। और कमलनाथ से पूछा जाता है तो उसके जो प्रवक्ता हैं वो आ, आ, सामने आते हैं कि ऐसी कोई बात ही नहीं है और कमलनाथ ने तो मुझे कुछ बताया नहीं है। मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ, आज पूरी वीडियो दिखाने वाला हूँ ताकि लोगों को पता लगे कि असलियत क्या है।
हाँ देखिए, अभी मेरी चर्चा हुई, कमलनाथ जी चार्ट लेके बैठे हुए थे। लोकसभा चुनाव की टिकटें मध्य प्रदेश में कैसे बटेंगी, जाति समीकरण क्या होंगे। उन्होंने कहा मेरा पूरा ध्यान अभी इस तरफ है कि मैं मध्य प्रदेश की उनतीस सीटों पर जाति समीकरण बैठाऊं, कौन किन लोगों को देने से कांग्रेस मजबूत होगी। अभी मेरा इस तरह का किसी से कोई विचार ही नहीं है, ना मैंने किसी से चर्चा की। मैंने कहा मीडिया वाले बोल रहे हैं कि आपने इनकार भी नहीं किया। उनका कहना कि मीडिया वालों को ही बनाया हुआ प्रश्न है और वही जवाब दें। बोले मैंने तो किसी मीडिया को आज तक नहीं कहा कि मैं कहाँ जा रहा हूँ कहाँ नहीं जा रहा हूँ।
सर इतने इम्पोर्टेंट सवा महीने से जो।
सर जब उसे पूछा जाता है तो कमलनाथ तो छोड़ नहीं रहे, क्या उन्होंने बोला है? तो कहते हैं कुछ बोला भी नहीं, <laughs> कुछ छोड़ा भी नहीं और कुछ बोला भी नहीं।
देखिए ये जो सज्जन ये जो सज्जन बोल रहे थे, इनका नाम ही सज्जन सिंह वर्मा है। ये मंत्री रह चुके हैं कांग्रेसी शासन में, और इन्होंने भी अपने ट्विटर अकाउंट से कांग्रेस का वो हटा के और वंदे मातरम लिख दिया था। जैसे नकुल नाथ ने कांग्रेस का लोगो हटा के और दूसरा लोगो लगा दिया था, ऐसे उन्होंने किया। अभी नकुल नाथ गए नहीं है पर जाएंगे, और मुझे ये संभावना है कि राहुल गांधी यहाँ आने वाले हैं मध्य प्रदेश में बाईस तेईस फरवरी को। उसी दिन धमाका किया जाएगा कि जहाँ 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 पांव पड़े संतन के तहां तहां बंटा ढार। तो वो वाली कहावत सिद्ध करने के लिए वो इंतजार कर रहे हैं कि यहाँ है और हम बम फोड़े, और इस पे कहावत सही कर दें कि साला ये बंटा ढार ही है।
विकास प्रधान जी, आप बोल रहे हैं कि हमारी जोड़ी सेम है जय बीरू वाली। बिल्कुल, कई लोग बोलते हैं कि ये तो सचिन तेंदुलकर और जो सहवाग की जोड़ी थी वैसी है। और देखिए ये आपका प्यार है और इसलिए जोड़ी भी इकट्ठी आती है और हम लोग प्यार कितना है। मैं लेकिन आप सबको बताना चाहता हूँ, आज एक बड़ा दुख का दिन है पंचोली जी के लिए, फिर भी ये आपके लिए आए हैं क्योंकि कुछ दिन पहले कुछ हुआ था इनके लाइफ में, लेकिन आज फिर भी ये आए कि नहीं मुझे लोगों के पास आना है because आप लोग वेट करते हैं। तो आप समझ लीजिए कि this is all because of you. Sir मुझे लगता है कि जो कुछ मध्य प्रदेश में हो रहा है आज, वो मध्य प्रदेश में कह लीजिए कमलनाथ कर रहे हैं, पूरे देश में हो रहा है और इतनी भीड़ राहुल गांधी के पीछे थी। उसके बाद कहीं ना कहीं मुझे लगता है इसका दिमाग खराब भी हो गया है, इसे अब औरत और मर्द के बीच में भी समझ नहीं आ रहा और ये कहीं ना कहीं ऐसी हरकतें कर देता है जहां पे मुझे शक होता है कि इसकी कई चीजों के ऊपर। मैं दिखाता हूं आपको
Thank you brother. एक फोटो लो भैया पहले।
ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ।
सर।
वो असल में पीछे एक गाना बजना था, बस यही अपराध में हर बार करता हूँ, आदमी हूँ आदमी से प्यार करता हूँ।
वो सर मैं कॉपीराइट के चक्कर में लगाता नहीं हूँ, नहीं तो मेरा मन तो कर रहा था मैं लगा दूं उसको। <laughs> लेकिन सर ये सठिया गया क्या ये?
तो असल में मैं हम ये जो वीडियो दिखा रहे हैं, मैं दर्शकों को बता दूं, हम वीडियो इसलिए ज्यादा दिखाने लगे हैं कि मेन स्ट्रीम मीडिया दिखाता नहीं है, कई यूट्यूबर छुपा लेते हैं, तो थोड़ा बहुत आपका भी मनोरंजन हो जाता है और सच्चाई भी आपको पता चल जाती है कि एक्चुअली ग्रा, ग्रा, ग्राउंड लेवल पे क्या सच्चाई चल रही है।
सर देखिए, एक तो हमें तो समझ आ गया कि राहुल पहले तो पागल पहले से था, हमने कितनी वीडियोस बनाई हैं, राहुल पागल हो गया है। लेकिन अभी मैंने एक चीज और देखी है कि ये महंगाई महंगाई का इन्होंने बहुत ज्यादा नारा लगाना शुरू कर, कर दिया। और नारे जब इनके टाइम पर पत्रकार इनसे पूछते थे कि भाई महंगाई इतनी क्यों है, इन लोगों का जवाब क्या होता था, पहले वो भी सुन लीजिए।
प्याज का रेट आज भी दिखाई दे रहा है कि सौ तक पहुंचने जा।
तो व्यापारियों से पूछिए भैया, सस्ते दाम में खरीदे ना, सस्ते दाम में बेचे ना, क्यों सरकार तो नहीं बेचती प्याज? हाँ, सरकार बेचती है प्याज, तो सवाल व्यापारी से पूछ।
देखिए सर, इनका डबल स्टैंडर्ड देखिए आप।
ये सरासर दोगले हैं, ये मतलब घोषणा वीर है सारे के सारे, घोषणा करने में इनको देर नहीं लगती और खड़े के होके कह दिया कि मेरी सरकार बनी तो, हमारी कांग्रेस की सरकार बनी तो एम एस पी लागू कर देंगे। अरे भाई पहले तेरे सांसद कितने जीत के आएंगे ये तो बता दे, दस पंद्रह सांसदों से प्रधानमंत्री बन जाएगा क्या?
सर इस देश में तो एक सीट वाला भी प्रधानमंत्री बन सकता है, आपको तो पता ही है। तो इनको भी लगता है कि दस वाला भी शायद बन सकता है।
नहीं, अब वो संभव नहीं है, अभी मोदी है, modi है तो नामुमकिन है इस तरह का खेल।
सर मुझे लगता है कि लोग जो हैं ये सेकुलर बेवकूफ हिंदू, इनको कभी भी समझ नहीं आएगी कि कांग्रेस का असली चेहरा क्या है। हम तो दिखा रहे हैं आज, आज पूरा पूरा इनका पर्दाफाश करने वाले हैं। कुछ हो सकता है कि वीडियो लंबी हो जो मैं बीच में लगाऊंगा, तो आप सहन कर लीजिए उसको, लेकिन आपके लिए समझने के लिए बहुत जरूरी है। हम अकेले ही नहीं हैं। डी डी न्यूज के ऊपर भी जो प्रवक्ता हैं कांग्रेस के, उनको बुलाया गया था। आपको इस वीडियो में जब उनको धोया गया कांग्रेस को और उनका पर्दाफाश किया गया, प्रवक्ता कैसे बेशर्मों की तरह हंस रहे थे जब ये बोलते हैं कि फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है भारत के अंदर। उनके टाइम पर क्या होता था, अभी क्या है। मैंने महंगाई का आपको दिखा दिया, अभी इनका दूसरा पैंतरा है फ्रीडम ऑफ स्पीच का, पहले वो भी देख लीजिए।
मैं आपको जानकारी के लिए फिर बता रहा हूं, ये क्विंट जो है इसने लिखा था, इसने रिपोर्ट छापी थी, कुलभूषण जाधव रॉ का एजेंट है। पाकिस्तान आज तक साबित नहीं कर पाया कुलभूषण जाधव को रॉ का एजेंट। और जब पाकिस्तान ने बाकायदा अंतर्राष्ट्रीय अदालत में कुलभूषण जाधव भारत के व्यापारी को रॉ का एजेंट साबित करने की कोशिश की तो उन्होंने क्विंट की खबर लगाई थी। तो सवाल यह है कि ये ये भी होता है इस देश में। और मैं आपको यह भी बता दूं, इसी देश में N D T V के एक, सुनिए सर एक मिनट, एन डी टी वी के एक महिला पत्रकार ने बाकायदा ट्वीट किया था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौत की दुआ मांगी थी।
N D T V, Alt News, Wire, Dainik Bhaskar सबने
और एक और, एक मिनट सर, एक मिनट, वायर में लिखने वाली एक पत्रकार है, एक मिनट सर, एक मिनट, इतना अधीर मत होइए, मैं बता रहा हूं, एक मिनट रुकिए, इतना अधीर मत होइए, एक मिनट रुकिए।
और और एक सेकंड, एक सेकंड, दैनिक भास्कर ने भी, वायर ने भी, रेडियो ने भी, न्यूज क्लिक ने भी, ऑल्ट न्यूज ने भी।
वायर की एक पत्रकार ने बाकायदा, वायर के एक पत्रकार ने जब अमित शाह बीमार हुए तो लिखा I am feeling excited, और उसको कुछ नहीं हुआ, उसके खिलाफ कोई एक्शन नहीं हुआ। लेकिन एक्शन किन के खिलाफ हुआ था यह भी एक मिनट सर, यह भी बता दूं। जुलाई दो हज़ार बाईस रोहित रंजन एक जी टीवी के पत्रकार हैं, उनको पकड़ने के लिए छत्तीसगढ़ की, उन्होंने राहुल गांधी पे खबर चलाई थी, उनको पकड़ने के लिए छत्तीसगढ़ की पुलिस दिल्ली पहुंच गई थी, नोएडा उनके घर पर, और उनकी पत्नी जो है उनके उनके घर में दस महीने दस दस दिन का बच्चा था। वो रोहित रंजन अपने दस दिन के बच्चे और पत्नी के साथ जो है पुलिस से बचने के लिए इधर उधर, और ये पुलिस जो है तीन कारों में चौदह पुलिसकर्मी, तीन कारों में छत्तीसगढ़ के चौदह पुलिसकर्मी सादी वर्दी में रोहित रंजन के घर के बाहर बैठे थे। और कांग्रेस का एक और चेहरा दिखाता हूं, अमन चोपड़ा, वो एक और पत्रकार, राजस्थान की पुलिस दस पुलिसकर्मियों के साथ उनके घर गई थी उनको गिरफ्तार करने के लिए। अर्नब गोस्वामी के साथ क्या हुआ ये हमको नहीं भूलना चाहिए। नूपुर शर्मा पश्चिम बंगाल की पत्रकार आज दिल्ली में रह रही है क्योंकि ममता दीदी की पुलिस ने उनका वहां जीना हराम कर रखा था, उनके खिलाफ इतने केस डाल दिए गए थे। और ये सब जो है नाम जो है, ये सब नाम भी हमको याद रखनी चाहिए। जो लोग ये कहते हैं कि मीडिया की आजादी की लड़ाई लड़ रहे हैं, उनको देखना चाहिए कि उन्होंने पत्रकारों के खिलाफ किस किस तरह के अभियान चलाए हैं, उनकी गिरफ्तारी को लेकर क्या कुछ किया, यह भी याद रखा जाना चाहिए। महाराष्ट्र में जब कांग्रेस के साथ सरकार थी तो किस तरह से जो है अर्नब गोस्वामी को घर से घसीट कर ले गए थे सर, तब मीडिया की आजादी कहां चली गई थी? समित ठक्कर नाम के एक व्यक्ति को आपने जो है उसको।
सर जिस्ट दिखानी थी आपको कि कैसे धोया है कांग्रेस वालों को और कैसे उनकी रियलिटी दिखाई है।
देखिए, ये जिस नुपुर शर्मा का नाम ले रहे हैं, वो एक वेब पोर्टल चलाती है, बहुत सक्सेसफुल है, ऑप इंडिया के नाम से, उसकी एडिटर है और बहुत साहसी महिला है। ये तो जान पे बनाई तो देखिए, जिंदा रहेगा आदमी तो लड़ लेगा, तो इसलिए वो वेस्ट बंगाल छोड़ के आ रही है और यहाँ से भी बहुत बहादुरी से कांग्रेस के खिलाफ जो भी आ, मतलब आ, महिलाओं के खिलाफ अत्याचार होते हैं या जो भी एट्रोसिटीज हो रही है उसके खिलाफ जम के आवाज उठाती है वो महिला। तो ये नुपुर शर्मा वो वाली नुपुर शर्मा नहीं है जिसके पीछे मियाँ भाई सर तन से जुदा वाली नहीं है ये। कई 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 लोग कंफ्यूज होंगे कि कौन सी नुपुर शर्मा है,
सर ये हमने दिखाया कांग्रेस का पूरा, और नीरव मोदी जो मुझे लगता है कि भारत छोड़ के चले गए थे यहाँ पे वो करके, वो बोल रहे हैं कि हम बेवकूफी हैं जो जो सेकुलर भारत को देखना चाहते हैं। सर यही सेकुलर बेवकूफ हिंदू है जो कभी भी यहाँ पर ना तो खुद चैन से जिएगा और मोमिन के साथ मिलके उन्हीं की भाषा बोलते हैं, और इन्हें समझ भी आना नहीं चाहते, ये समझ लेके आना ही नहीं चाहते कि हमारे देश में हो क्या रहा है। और जितना मर्जी इनको जगाने की कोशिश करें, जितना इनको जगाने की कोशिश करें, ये जाग ही नहीं सकते सर।
मुझसे पूछ रहे। नहीं, हम लोग करेंगे, हम लोग रुकने वाले नहीं हैं, हमारा अभियान चलता रहेगा और बार बार हम ये रिपीट करते रहेंगे कि आप घर से निकल के वोट देने जरूर जाए। मोदी जी को कम से कम तीन सौ सत्तर सीटों तक पहुंचाना है। आप जो चाह रहे हैं कि ये सेकुलर शब्द निकल जाए, आ, सुप्रीम कोर्ट पे लगाम लगे, ये जो लिब्रांडू है ये इनके मुंह पर ताले लगे, इस सब के लिए संविधान संशोधन की जरूरत है और उसके लिए दो तिहाई बहुमत चाहिए। पांच सौ तैंतालीस सीटों की लोकसभा में तीन सौ तिरसठ सीटें मिनिमम चाहिए है। तो इसलिए मोदी जी ने तीन सौ सत्तर बोला, वो ऐसे नहीं बोल दिया कि धारा तीन सौ सत्तर हटाई इसलिए तीन सौ सत्तर चाहिए। ये संविधान संशोधन के लिए तीन सौ सत्तर सीटें चाहिए है।
सर लेकिन कई लोग बोलते हैं कि भाई ये भारत शब्द क्यों नहीं कर दिया, ये भारत कब बनेगा, अखंड भारत कब बनेगा, हिंदुस्तान कब बनेगा, मोदी जी क्या कर रहे हैं, ये सेकुलर शब्द क्यों नहीं हटाया है। मुझे लगता है आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन भी करना पड़ेगा इसके ऊपर। फिर भाग भागवत जी ने जो बोला है वो भी दिखाऊंगा मैं आपको।
देखिए, मोदी जी तो कुछ नहीं कर रहे हैं, तभी दस साल में कहीं बम नहीं फूटे हैं, वो कुछ नहीं कर रहे हैं। दस साल में कश्मीर में पत्थर चलना बंद हो गए हैं, वो कुछ नहीं कर रहे हैं। आप अपने घर में सुरक्षित बैठे हैं, मोदी जी कुछ नहीं कर रहे हैं। इतना डेवलपमेंट हो गया, जो आपके गाड़ियों की दुर्दशा होती थी खड्डे वाली सड़कों पे, और जितना टाइम लगता था आपको ट्रेवलिंग में, वो टाइम बच रहा है, तो वो मोदी जी ने थोड़ी किया है, वो राहुल गांधी कर गया है या कोई जिन आसमान से उतर के कर गया है भाई। आंखों देखी मक्खी मतलब ये खाते हैं, जिसने कुछ नहीं किया उसके पीछे घूमते हैं और जो कर रहा है उसको गाली देते हैं। मतलब आप काम करेंगे तो आपसे बहुत अपेक्षा रखेंगे। क्या आप एक ही दिन में सारा काम कर दो, आप ए के फोर्टी सेवन लेके खड़े हो जाओ और सबको उड़ा दो एक लाइन से।
<laughs> सर ये राजेश जी बोल रहे हैं, we are waiting when Rahul Gandhi will get a slap on his face as Arvind Kejriwal gets from auto rickshaw drivers. क्या विश है सर।
देखिए, ये भी संभव हो सकता है, ये भी संभव हो सकता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं, लोग बड़े चिढ़े हुए हैं, किसी दिन भी हो सकता है।
चलिए अब दिखाते हैं भागवत जी का कि भागवत जी ने क्या बोला है कि कब ये हिंदू राष्ट्र बनेगा। ये हिंदुओं के लिए सुनने की बात है ये जो सुनाने वाला हूं।
अखंड भारत की बात करते तो डरने की क्या बात है, लोग डर जाते हैं। कब होगा, डरना छोड़ देंगे तब होगा। भाई जो था वो होने में क्या दिक्कत है, होगा। भारत को बड़ा करना है ना, तो भारत के सब जाति के लोग मेरे अपने हैं, भारत की सब भाषाएं मेरी अपनी भाषा है। भारत की राष्ट्रभाषा कौन सी? भारत की सारी भाषाएं राष्ट्रभाषा है। आपस में बात करने के लिए कोई एक भारतीय भाषा हम चुन लेंगे। पूरा भारत उसके जल, जंगल, जमीन, जानवर सहित मेरा अपना है। हो सकता है आज कोई मेरे पास नहीं है, कल मेरे पास आ जाएगा। इस अपनत्व के भरोसे आ जाएगा। उस अपनत्व को किसी शक्ति के संबल की आवश्यकता है तो वो शक्ति मेरे पास है।
देखिए, इसमें हमारे दर्शक भी बहुत सारे समझदार हैं, वो मोदी को बड़े माइन्यूटली ऑब्जर्व करते हैं। किसी दर्शक ने लिखा है कि लोगों को ध्यान नहीं है कि मोदी ने कहा था कि चार साल जम के काम करूंगा और एक साल जम के राजनीति करूंगा, तो वो दो हज़ार तेईस में राजनीति कर रहे हैं। आ, आपकी जागरूकता को भैया प्रणाम करता हूं, हमको ऐसे ही जागरूक लोग चाहिए।
सैल्यूट।
सर मुझे खुशी है कि जो लोग हमारे से जुड़ते हैं, they are intellectual people, समझ रखते हैं, देश के लिए प्यार है, देश भगत है, तभी आते हैं यहाँ पर, और इसलिए हम भी प्यार करते हैं। ये हमें मालूम है कि ये सारे they are you know, इनको एक है कि भारत को बचाना है, हिंदुओं को बचाना है, सनातन धर्म को बचाना है, और कांग्रेस जैसे कीड़ों को बाहर निकाल के फेंकना भी है, और ये Kejriwal है इसको भी। कई लोगों ने बोला कि भाई आप किसान आंदोलन पे और जो ये वेस्ट बंगाल में हो रहा है इसके बारे में बात कीजिए। We will cover each and everything, don't worry, picture बहुत बाकी है अभी, अभी तो शुरुआत करी है, अभी तो ग्राउंड वर्क चल रहा है, आप चिंता मत कीजिए। सर जो भागवत जी ने बोला है, कितने पते की बात बोली है कि आप डर छोड़ दीजिए तो हिंदू राष्ट्र बन जाएगा।
हम लोग कब से कह रहे हैं कि आप इकट्ठे होइए, आप डरते क्यों हैं, यूनाइट तो होइए। वो एक मियाँ भाई को आप मारने जाओगे तो सौ इकट्ठे हो जाएंगे आसपास के, उसको जानते हो या ना जानते हो। और एक हिंदू को कोई मियाँ मारने आएगा, आसपास से जो हिंदू निकल रहे होंगे वो कन्नी काट के निकल जाएंगे कि चल भाई, नहीं तो अपन भी फंस जाएंगे जबरन में।
सर एक और भी चीज, एक और भी चीज है कि हिंदुओं को बचाने के लिए कोई अगर हमारी अपनी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उसके खिलाफ भी हिंदू ही बोलता है सर।
ये तो हमारी मानसिकता है।
आर एस एस है, बजरंग दल है, उसके खिलाफ आपने हमेशा देखा कि हिंदू ही खड़ा हो जाता है कि इनकी जरूरत क्या है। कर्नाटका में उन्होंने बोला कि हम सबको बैन कर देंगे, हिंदुओं ने कांग्रेस को वोट दे दिया। क्यों? क्योंकि दो सौ यूनिट फ्री दे दिया, साथ में बोल दिया दो सौ यूनिट ले लीजिए, ये दो सौ यूनिट ले, ये फ्री दे, ले लीजिए हमारे से, या आर एस एस को बैन करा दीजिए। उन्होंने बोला दो सौ यूनिट दे दो, आर एस एस को बैन कर दो, हमें कोई दिक्कत ही नहीं है। ये तो सर दोगलापन है हिंदुओं का।
हिंदू आज से नहीं, पुरातन काल से इसी तरह के दोगलेपन करता रहा है, उसके परिणाम भुगतता रहा है। अब क्या है, अति होने लगी है। अब शायद मुझे लगता है कि कहीं इनका धैर्य टूटेगा और ये रिएक्ट करेंगे। कहीं कहीं रिएक्ट भी करने लगे, वो भी हम लोग दिखाएंगे। और कहाँ से रिएक्ट करने लगे हैं ये इनको समझ में आ जाएगा कि असली रिएक्शन कहाँ से शुरू होती है। आज़ादी की बोले या दो हज़ार दो में बोले या अभी जो हुआ है, वो सारी शुरुआत हाँ
सही बात है सर। मैं आपको अब बोलिए सर, बोलिए प्लीज, सॉरी।
सारी शुरुआत गुजरात से ही होती है। वो जो हम वीडियो दिखाने वाले वो कच्छ का है। पहले मियाँ भाइयों ने पत्थरबाजी करी, मारपीट करी हिंदुओं से, सारे हिंदू सड़क पर निकल के आ गए और आप खुद देख लीजिए कि क्या हुआ था।
सर लोगों का जो भीड़ था वो देखने वाली थी कि अब हम सहन नहीं करेंगे, तुम आओगे तो हम भी तुम्हें ऐसा ही आंसर देंगे। और यही बात एक और भी लोगों ने बोली है कि भाई आपको अब कम्युनिटी को बचाना है तो आपको कम्युनिटी डिफरेंस के ऊपर खड़ा होना पड़ेगा और जो आपकी कम्युनिटी डिफरेंस की जो ऑर्गेनाइजेशंस है उसे भी आपको सपोर्ट करना पड़ेगा।
We have forgotten the need for community defense. आपके पास कम्युनिटी डिफेंस स्ट्रक्चर्स नहीं है और आप जितने पढ़े लिखे होते हैं और जितने अर्बन होते हैं उतना ही कम आपका सेंस ऑफ कम्युनिटी डिफेंस होता है। And this is a peculiar Hindu विकृति। किसी और के पास ये प्रॉब्लम नहीं होती है। This is only a Hindu problem because जितना आप एजुकेटेड हैं आपके मुंह से ये तीन शब्द निकलने चाहिए, मैं लिबरल हूं, I believe in law and order and I am progressive. These are your mantras. घर के बाहर एक मॉब खड़ा हो जाए और ये जो नशा है उतर जाएगा पांच minute. Stop disrespecting your organizations which protect you in the street. They don't need to protect you, क्योंकि आप तो इनकी इज्जत नहीं करते हैं, तो ये आपको बचा क्यों रहे हैं? Because आप उन आप में उनको हिंदू दिखता है। You may not see yourself that way, you may call yourself secular, this and all that, but आप में उनको हिंदू दिखता है, पीरियड। जो आपको मारने आ रहा है उसको भी आप में हिंदू दिखता है और जो आपको बचाने आ रहा है उसको भी आप में हिंदू दिखता है। Now you decide who you want to
Sir इतना ओपनली बोलने के बाद भी हिंदू अगर जागे नहीं, अपने आप को आज भी सेकुलर बोले, तो इनको बेवकूफ सेकुलर हिंदू नहीं बोला जाए तो क्या बोला जाए सर?
मेरी कल ही एक आ, मैं किसी और उसमें था वेबिनार में, वहाँ किसी से बहुत तगड़ी बहस हो गई। वो कहने लगे आप इस तरह की बातें करते हो, आप जहर घोल रहे हो। मैंने कहा भाई साहब जहर तो वो लोग घोल रहे हैं, हम तो उसको रोकने की कोशिश कर रहे हैं कि आप जागो, ये जहर आपके घर तक घुस जाएगा। और थे पढ़े लिखे समझदार हिंदू, ये इसने जो बोला है बच्चे ने वो बिल्कुल सौ प्रतिशत सही बोला है। आर एस एस लोग ज्वाइन करना नहीं चाहते।
सर आपने देखा होगा
नहीं देखिए जमात इस्लाम, हाँ
आर एस एस हमें बचाती है और हिंदू उसके अगेंस्ट बोलता है सर।
जमात इस्लामी के खिलाफ कोई बोलता है? ओवैसी के खिलाफ कोई बोलता है? कोई नहीं बोलता है।
सर इसलिए वो इकट्ठे हैं क्योंकि उनको मालूम है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशंस के पीछे ये पच्चीस करोड़ जिहादी हमारे साथ हैं और यहाँ पर हिंदू ऑर्गेनाइजेशन के पीछे कोई है ही नहीं। भाई उनकी जो मैगजीन आती है हिंदुओं की, आर एस एस की, हजार रुपए साल की फीस है सिर्फ, जिसमें आपको मैगजीन दी जाती है। लोग वो तो खरीदते नहीं है सर, बाकी तो छोड़ दीजिए आप।
अरे कहीं आप चंदा मांगने जाएंगे गणेश का या दुर्गा का तो अपमान करके लोग भगा देते हैं कि तुम दारू पियोगे, ये करोगे, जबकि बच्चे मेहनत करके सारा फंक्शन करते हैं। ठीक है, उसमें अपवाद हो सकते हैं कि कुछ लोग इस तरह के होंगे, पर मैक्सिमम लोग आप में जन जागरण के लिए ये काम करते हैं कि कम से कम इस बहाने वहां पंडाल में सोसाइटी के जो लोग हैं वो तो इकट्ठा होंगे का।
यस सर, लेकिन मैंने एक चीज देखी है कि जो ये मुहिम है हिंदुओं को जगाने के लिए कहीं ना कहीं काम भी आ रही है। भाई मैं देखता हूं कि लोग बोलने शुरू हो गए हैं। मुझे खुशी इस बात की है कि ओपनली अब सोशल मीडिया के ऊपर लोगों ने आना शुरू किया है, हमारे साथ भी जुड़ना शुरू किया है। मैं कुछ दिखाता हूं आपको, जैसे कई लोग बोलते हैं कि मोदी ने क्या किया, मोदी का ग्राफ इतना बढ़ क्यों रहा है, मोदी का ग्राफ नीचे आ क्यों नहीं रहा। तो बंदे ने जब बोला है, दिल से बोला है सर, ये हमारे दिल की आवाज है, तो भी मैं शेयर कर रहा हूं आपके साथ।
डल्लेवाल जी ये बोल रहे हैं कि मोदी का ग्राफ नीचे लाना ये आंदोलन।
मैं बताता हूं उनका ग्राफ पता है कैसे ऊंचा हो रहा है। आज जिस किसी ने भी मोदी जी का भाषण सुना होगा रेवाड़ी वाला, आज किसी भाई ने भी मोदी जी का रेवाड़ी का भाषण सुना होगा ना, उनके फेस के ऊपर उनके फेस के ऊपर वो चमक नहीं देखी गई होगी जो आज तक हम देखते हैं। उनके चेहरे से नूर टपकता है। ये क्या कारण है? कतर होके आए हैं, यू ए ई होके आए हैं, आराम नहीं किया एक मिनट भी। रेवाड़ी में अपना शिलान्यास करने गए, बाईस सौ एम्स खोलने गए, और भी बहुत सारे मतलब जो उद्घाटन थे वो किए उन्होंने। आज मुझे उनके चेहरे पे थकान नजर आई। हमें दिल से पता है हमारा भगवान कौन है। हम राम को मानते हैं, मोदी जी को भी उतना मानते हैं। जब राम जब राम हमारे पास इंसानी रूप में आए थे तो किसी को नहीं पता था राम विष्णु का अवतार है। मानते हो? क्या पता ये मोदी जी भी हमारे विष्णु का अवतार हो। कोरोना की दवाई जो छह महीने में बना ले वो भगवान ही हो सकता है। जो दस घंटे के सफर को पांच घंटे में कन्वर्ट कर दे वो भगवान ही हो सकता है। जो आदमी दो दो साल जिस दवाई का इंतजार करना हो छह महीने में खड़ी कर दे वो भगवान ही हो सकता है। जो एक तो एक सौ तीस करोड़ लोगों का भला चाहे वो भगवान ही हो सकता है। जो मर रहा हो उसको जीवन प्रदान करना चाहे वो भगवान ही हो सकता है। तो हम लोगों के बीच में तो वो भगवान है। उनका ग्राफ तो जिंदगी भर ऊंचा रहेगा। वो रहे सीट पर चाहे ना रहे, सब मोदी के साथ रहे।
सर
<laughs> देखिए, ये इसके दिल से आवाज निकल रही है, वो समझ रहा है कि मोदी ने क्या किया है।
यस
हम यही बात सारे लोगों को समझाना चाहते हैं भाई, मोदी हमारा दाना पानी नहीं दे रहा। किसी ने कहा, हमको लिखा है कि मोदी के चमचे, भाई साहब बैंक अकाउंट दिखा देते हैं आपको, एक पैसा अगर कहीं बी जे पी से, आर एस एस से या मोदी जी की तरफ से आ रहा हो तो बता दीजिएगा।
सर, हम प्राउड फील करते हैं अपने आप को।
ना हम आप लोगों से भीख मांगते हैं, नहीं ना हम इनसे भीख मांगते हैं कि हम राष्ट्र सेवा कर रहे हैं और आप हमको दीजिए, पत्रम पुष्पम कुछ दीजिए।
सर
हमने यहाँ पे बार कोड लगा रखा है कि इसको स्कैन करिए, हमको बड़ी मेहनत करना पड़ती है, वीडियो एडिटर को पैसा देना पड़ता है, हम हम जो रिसर्च करते हैं उसमें मेहनत लगती है।
कुछ नहीं है
ये सारे डायलॉग आप बड़े बड़े जो राष्ट्रवादी सो कॉल्ड पत्रकार हैं उनके चैनलों पे जाइए, आपको ये सब सुनने को मिलेगा। यहाँ हमने जब से शुरुआत की है एक पैसे की कभी बात नहीं की है।
सर हम तो सब्सक्राइब और लाइक के लिए नहीं बोलते सर, बाकी तो छोड़ दीजिए, खानदानी लोग हैं उसी वैसे ही जिएंगे। लेकिन मैं फिर भी बोलूंगा, जो ये बोलते हैं कि आप तो मोदी के भगत हो, मोदी के चम्मच चमचे हो, भाई मोदी के भगत हैं, पप्पू के नहीं है और कंजरवाल के नहीं है, हमें उस बात की बड़ी खुशी है। ये जो और पिद्दी के बिस्किट तो खाने का हमारा बिल्कुल भी शौक नहीं है, ना ही उस कैटेगरी को बिलोंग करते हैं। सर ये जो बोलते हैं इनको बोलने दीजिए, हम अपना काम करते रहेंगे। मैं मुझे खुशी इस बात की है कि अब सनातनी हिंदू जो है बाहर निकल रहा है, वो ओपनली बोलता है। मोमिन्स के खिलाफ पत्रकारों का चेहरा उन्होंने उनके सामने ही बेनकाब करना शुरू कर दिया। मुझे खुशी इस बात की है कि हमारे देश का जो युवा है उसने उठना शुरू कर दिया, और उठना भी इतना हो गया है कि मुसलमानों ने ओपनली अपनी लड़कियों को बोलना शुरू कर दिया कि मोदी जी की जो सपोर्ट है वो है हिंदू लड़के, आप इनको अपने प्रेम जाल में फंसाना शुरू कर दीजिए। ये ओपनली बोल रहे हैं मुसलमान के मौलवी कि आप लड़कियों को बोल रहे हैं, आप तो खेती हैं, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, आप हिंदू लड़कों को फंसाइए, प्रेम जाल में फंसाइए और उनको मोदी को वोट देने से रोकिए, ताकि कांग्रेस की सरकार आ जाएगी अगले पांच साल में, तो हमने इसको इस्लामिक कंट्री बना ही देना है। सर इतना ओपनली उन्होंने बोलना शुरू कर दिया।
देखिए, एक ऐप है आजकल जो युवाओं में बड़ा पॉपुलर है, एलो एलो ये लो ये लो। उसमें दिन भर आपको हिंदू लड़कियां बैठी हुई दिखेंगी और उनके साथ बातचीत करने वाले कौन? मैक्सिमम मियाँ भाई। मेरे को कल किसी ने कहा कि सर आप जरा इस ऐप पे जाके देखिए, और सर मैंने दो घंटे उस ऐप पे बिताए हैं, जितने उसके बैठने वाले थे पचानवे परसेंट महिलाएं हैं और पचानवे परसेंट महिलाओं में हिंदू महिलाएं, हिंदू बच्ची हैं, और उनके साथ जो बातचीत कर रहे हैं हर तरह की, और वो खिलखिला के उनसे बातें कर रही, सब कर रही हैं, और मोमीन है सारे। इस तरह से जाल में फंसाया जा रहा है। अपने बच्चों के मोबाइल फोन चेक करिए, थोड़ा निगाह रखिए, उनसे कहिए कि अपने मोबाइल में लॉक लगा के ना रख।
सर ये जो सारा कुछ हो रहा है भारत के अंदर, जैसे मोदी को रोकने के लिए उनका एक ही एजेंडा है, कांग्रेस को लेकर आ जाइए मोमिन्स का। एक बार कांग्रेस की सरकार आ गई, हम हिंदुओं के कत्लेआम करेंगे। ओपनली उनका बोलना शुरू कर दिया। और जैसे उनको बसाया जा रहा है भारत के अंदर, अभी जैसे उत्तराखंड में लड़कों ने बोलना शुरू कर दिया कि आप कर क्या रहे हो, वो हल्का सा सड़कों पे आते बुरके डाल के आप उनको दिखाना शुरू करते हो, हमारे बारे में कब कोई बोलेगा। मैं आपको वो वाले वीडियो दिखाता हूँ, then आके उसके ऊपर बात करेंगे।
पचास हजार जो लोग हैं उनकी रोने की वीडियो दिखा रहे हो आप, उनकी परेशानी दिखा रहे हो। हल्द्वानी के लोगों से आपने पूछा कभी? आपने कभी हल्द्वानी के लोगों से पूछा क्या कि उनके लिए वो कितना बड़ा थ्रेट बना हुआ है? वो पचास हजार इलीगली माइग्रेंट जो बांग्लादेश से यहाँ पे आए हुए हैं, वही वहाँ पे रिक्शा चला रहे हैं, वही वहाँ पे अंडे की दुकान खोल रहे हैं, वही वहाँ पे दुकान सुट्टे और पनवाड़ी की दुकानें खोल रहे हैं, वही वहाँ पे नाई की दुकान खोल रहे हैं, वही वहाँ पे रोजगार कर रहे हैं। और जो हल्द्वानी के लोग वहाँ पे बैठे हुए हैं उनको रोजगार नहीं मिल रहा, तो क्या ये देश के लिए एक बहुत बड़ा थ्रेट नहीं है? चौवालीस सौ परिवारों के अंदर पचास हजार लोग रह रहे हैं। मजाक है क्या ये चीज यार? एक परिवार के अंदर दस से बारह लोग, ये देश की डेमोग्राफी नहीं बिगड़ रही है, ये थ्रेट है हमारे लिए। कि उत्तराखंड सरकार ने ये निर्णय लिया कि पूरा रेलवे ट्रैक बना रहे हैं, ढाई तीन किलोमीटर का जो एरिया है वो आपका उस एरिया में पड़ता है, ट्रैक जो है वो इंक्रोचमेंट वाला एरिया आता है। तो उत्तराखंड सरकार ने बोला कि इस जगह को खाली कराना है। बीस दिसंबर को उत्तराखंड हाईकोर्ट ने ऑर्डर दे दिया कि आप इन लोगों को हटा सकते हो, इनकी जो इलीगल माइग्रेंट्स हैं इनको निकाल सकते हो, इनके अगर ये नहीं मानते प्यार से तो आप प्रशासन को जो भी निर्णय लेना है, चाहे धक्का मार के जैसे मर्जी आप हटा सकते हो। जो उनके शुभचिंतक है वो आ जाते हैं बीच में, यानी हल्द्वानी के एम एल ए सुमित हृदयेश, कांग्रेस के एम एल ए, ये कहते हैं कि जी नहीं नहीं हम तो होने नहीं देंगे। इनके साथ में काफी ऐसे अपोजिशन पार्टीज के जो लोग थे वो घुसते हैं बीच में और इन लोगों को बचाते हैं, जो इलीगल माइग्रेंट्स हैं इनके साथ खड़े हो जाते हैं, कहते हैं कि हम इसको नहीं होने देंगे और चैलेंज करते हैं हाईकोर्ट के, उत्तराखंड हाईकोर्ट के डिसीजन को पिटीशन फाइल करके सुप्रीम कोर्ट में, और इनका सुप्रीम कोर्ट जो है उन पर स्टे लगा देता है। उत्तराखंड जैसी जगह पे रेलवे ट्रैक लेना वो बात नहीं है कि चलो भाई ये गली खराब है तो अगली गली से ट्रैक निकाल देंगे। अगर इस देश के मुसलमानों के साथ बराबर नहीं होती तो मैं आपको बताऊं ऐसी कौन सी, क्या क्या कोई मुसलमान मुझे ये बताए कि मेट्रो के अंदर, बसेस के अंदर या फ्लाइट के अंदर आपके कार्ड पे रिलीजन को देख के टिकट डिसाइड करी जाती है प्राइस का? क्या आपको राशन देते वक्त डिसाइड किया जाता है कि आप मुसलमान हो या हिंदू है? क्या
मैं थोड़ा दिखाया because ये लंबा वीडियो था ताकि लोगों को समझ आए कि हिंदुओं ने बाहर निकलकर बोलना शुरू कर दिया। सर इस बात की मुझे खुशी है, पहली बार देख रहा हूं मैं ये चीज।
देखिए, कल भी मैंने आपको कहा था कि जो हमारे बाद नब्बे के बाद की जो पीढ़ी है वो समझदार हो गई है, वो इन सब चीजों को समझती है। हमारे साथ पैदा हुए लोग, हमारे बाद पैदा हुए लोग जो अस्सी पिचासी तक हैं, वो लोग आज भी कांग्रेस की भक्ति में लीन है और वो उनकी गलतियों के चलते हम लोगों ने बहुत भोगा है और ये पीढ़ी समझदार हो गई है, ये अब आगे भुगतने को तैयार नहीं, ऐसा मुझे लगता है।
हम्म सर जैसे ये सारी पीढ़ियां तो जाग रही हैं, लेकिन कांग्रेस है कि उसने अभी भी अपने षड्यंत्र रचने बंद नहीं करे। हमने देखा कि कैसे इतनी लंबी यात्रा आ, निकाली है राहुल गांधी ने, वहां पर लोगों को भ्रमित कर रहा है। दूसरी तरफ से मणिपुर में आग लगानी शुरू कर दी है, पंजाब में भी आग लगी हुई है। कई लोगों ने बोला कि भाई किसान आंदोलन का क्या हुआ? सर कल रात को वहां मीटिंग हुई थी, उसका वहां पर क्या हुआ? क्या मैं पहले वीडियो लगाऊं या पहले आपकी टिप्पणी आएगी?
मैं पहले बता देता हूँ, रात को एक बजे तक मीटिंग चली थी।
हम्म
उसमें जो उनके दोनों नेता थे, पेंडर और सरबजीत, उन लोगों को बुलाया गया था। उनके पास पांच प्रपोजल दिए गए थे कि भाई ये पांच मांगे हैं, ये हम आपकी कंसीडर कर लेंगे। उसमें ये था, सरकार की तरफ से जो प्रस्ताव दिया गया है कि मक्का दाल, दालें जो होती है, हम दलहन कहते हैं, दालों और कपास पे एक एम एस पी निर्धारित की जाएगी।
और जिसकी देखरेख के लिए दो सरकारी एजेंसी होगी, एक सेंट्रल गवर्नमेंट की और एक स्टेट गवर्नमेंट की। वो प्रपोजल दिया है कि अभी स्टार्ट हम लोग यहाँ से करते हैं। तो ये रात को इनको शायद कुछ शुद्ध हिंदी में समझाया गया है, तो आप देखेंगे अगर वीडियो में तो उनके चेहरे उतरे हुए थे। रात को ही इन्होंने जो मेन भारतीय किसान यूनियन वाले लोग थे वो शामिल नहीं है इसमें। एक तो जो चढ़ूनी था, उग्रहान और टिकैत। टिकैत का तो ऐसा है कि जितना पैसा मिलता उतना ही बोलता है। टिकैत ठगैत है, वो टिकैत नहीं है डकैत है। तो उसको जितना पैसा मिला था उसने उतना हल्ला कर लिया।
सर देखिए
और भी वो बोल रहे हैं कि साहब हम छब्बीस तारीख को दिल्ली की ओर मार्च करेंगे, तो ये भूल जाते हैं कि वो योगी जी के राज में बैठा हुआ है। वहां बकवास तो कर लेगा, बॉर्डर क्रॉस नहीं कर पाएगा। अच्छा, फ्रस्ट्रेशन एक और आ गया है कि जो असली किसान है उनने जब ये सब तमाशेबाजी देखी तो वो वापस चले गए। सिर्फ आपका ये जो शंभू बॉर्डर है उस पे हजार पंद्रह सौ लोग इस समय मौजूद हैं, नशेड़ी गंजेड़ी जितने हैं, लुच्चे लफंगे, जो असली किसान थे वो सब चले गए हैं। अब इनके सर पे यह आ गया कि आंदोलन फेल होगा। मैंने कहा था पंद्रह दिन इंतजार करिए, लोग बहुत बेचैन हो रहे थे कि अब क्या होगा।
हम्म।
आज छठवां दिन है।
सर आपकी भविष्यवाणी तो मैं ऐसे लेता हूँ जैसे कि भगवान की वाणी हो, सरस्वती माँ सा- साक्षात बैठी है वहां पर। मैंने अपनी पर्सनल लाइफ में भी देखा है, जो जो चीजें आपने मेरी भविष्यवाणी करी थी वो वैसे ही निकली हैं। और पॉलिटिकल भविष्यवाणी तो आपकी सटीक होती है, ये तो लोग जो सुनते हैं रेगुलरली वो भी देखते हैं। लेकिन मैं आपका आपको चीज दिखाता हूँ, जो ये मीटिंग हुआ था उसके बाद जब ये बाहर निकले, जो सिख यूनियन के लोग पहले शुद्ध पंजाबी बोलते थे, एक तो हिंदी बोलनी शुरू कर दी। दूसरा देखने वाला है उनके चेहरे। भाई अगर आपकी सारी मांगे पूरी कर दी गई हैं तो चेहरों की थोड़ी सी स्माइल तो आनी चाहिए थी, मूछों में थोड़ा बट तो आना चाहिए था, मूछें नीचे थी, हिंदी बोलना शुरू कर दिया। सर ये कैसी मीटिंग्स होती हैं आजकल कि कनाडा का जो हमारा राजदूत होता है वो जाता है, चार मिनट के बाद बा, बा, बाहर आता है तो मुंह उतरा होता है। मालदीव वाले लोग आते हैं तो उनके मुंह उतरे होते हैं। अभी ये किसान यूनियन वाले, आप सब वीडियो देखिए फिर बात करेंगे।
सभी ਪੱਤਰਕਾਰ ਦੋਸਤੋ, ਅੱਜ ਲੰਬਾ ਸਮਾਂ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਚੌਥੇ ਗੇੜ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ हमारी समस्याएं, जैसे एम एस पी की गारंटी लेने की थी, किसानों की कर्ज मुक्ति की बाकी थी, अभी Swaminathan सिफारिशों की थी, डब्ल्यू टी ओ की बात अभी पीछे थी, उसके सब मांगों के ऊपर चर्चा आज हुई है। लेकिन एक बात पे मतलब अच्छी, जो सरकार ने हमें एक प्रपोजल दिया है, ये मैं समझाना चाह रहा हूँ आपको। एक सरकार की ओर से हमें एम एस पी को लेकर प्रपोजल आई है और वो जो प्रपोजल आई है उस प्रपोजल में ये बात कही गई है कि दालें, मक्का और कपास, इन सभी फसलों का पूरे देश के अंदर जितना भी उत्पादन होता है, ये केंद्र की दो एजेंसियों के द्वारा इनकी पूरी की पूरी फसल की एम एस पी जो तय की जाएगी उसके ऊपर खरीदी की जाएगी और उन्हीं ही जो, जो एजेंसी हैं केंद्र की, उन्हीं के द्वारा हमारे साथ लिखित में उनका कॉन्ट्रैक्ट लिखा।
इसमें वॉइस नहीं थी, इसको फिर से चलाइए इसको।
सर वॉइस मेरी तरफ से तो आ रही थी, I don't know.
नहीं नहीं नहीं, आप
लेकिन चलो वॉइस का तो आपने जो बोला, उन्होंने जो उन्होंने बोला वो तो हमें पता है, क्योंकि आपने पहले ही बता दिया। मैटर था उनकी शक्लें देखने वाला कि शक्लों के बारह बजे हुए थे, मूछें नीचे थी, हवाइयां उड़ी हुई थी और हिंदी बोल रहे थे वो। सर ये बेसिकली शक्लें देखने के लिए दोबारा लगाएंगे तो इंटरेस्ट नहीं रहेगा, चलाने को मैं चला सकता हूँ, लेकिन मुझे मालूम नहीं पड़ेगा कि इस पे लैंग्वेज आ रही थी कि नहीं आ रही थी। आप सोच के
वॉइस था ऐसा लोग करें, चलिए मुझे नहीं आया, लोगों को आया है।
आया है तो सर आ, ये तो इनका हालत था किसान यूनियन का। और आपने पंद्रह दिन बोले हैं, पंद्रह दिन में तो सर ठीक हो ही जाएगा, पंद्रह दिन से पहले हो नहीं सकता, क्योंकि आ, मुझे भी मालूम है इस चीज का। आपने बोला पंद्रह दिन तो पंद्रह दिन तो लगेंगे।
देखिए आज आज ये कुछ डिसीजन लेने वाले थे, इनको जो प्रपोजल दिया गया है, देखते हैं क्या डिसीजन लेते हैं। जो सरकार की तो तैयारी है कि हरियाणा तो क्रॉस करने ही नहीं देंगे इनको, और फ्रस्ट्रेशन इसलिए भी है कि पिछली बार तो ये दिल्ली में घुस गए थे और दिल्ली पूरा जाम कर दिया था, तो दिल्ली वाले परेशान हुए थे।
हम्म।
तेरह महीने इन्होंने दिल्ली के लोगों का जीना हराम कर दिया था। अब सरकार होशियार हो गई है, इन्होंने कहा ये पंजाब से निकलते तो इनको पंजाब में ही रोक दो। अब क्या हो गया, वहां के व्यापारी, आड़तिये, ये सारे परेशान हो गए कि हमारा धंधा ठप हो गया, तो विरोध वहां से भी शुरू हो गया है। तो एक तो इधर हरियाणा की तरफ घुसेंगे तो पुलिस मारेगी, और ये ज्यादा दिन चलाएंगे तो पब्लिक मारेगी। इनकी गति सांप छछूंदर वाली हो गई है, ना उगलते बन रहा है ना निकलते बन रहा है।
<laughs> सर ये जो आपने बोला था कि ये सारे आंदोलनकारी, ये किसान है ही नहीं, और इन, इन जो लोगों को पूछा गया कि एम एस पी का फुल फॉर्म क्या है, मैं बता देता हूँ क्योंकि इनको पूरा पता था।
अच्छा ये बताइए एम एस पी क्या है?
एम एस पी भाई चक्कना ही हो रहा बस।
नहीं मालूम, चलिए कोई नहीं।
बादशाह
फुल फॉर्म क्या है
फुल फॉर्म तो जी वो आ
आपको पता है क्या है फुल फॉर्म?
ना फुल फॉर्म नहीं जी मानू पता है।
जो एम एस पी है, जैसे आग नहीं लगाने देते, ये उसका केस डाल देते हैं।
नहीं नहीं ये
अब पराली जलाने को एम एस पी बोल रहा है साहब। <laughs> तो आप इससे समझ जाइए कि ये फर्जी आंदोलनकारी हैं, भाड़े के टट्टू हैं, इनमें किसान कोई नहीं है।
सर आप सोच के देखिए कि वो उसको एम एस पी पता नहीं है, कहता जी हम तो यहाँ पे फट्टे चकने आए हैं। नहीं, फट्टे चकने आए हो आप यहाँ पे? एम एस पी का मतलब है फट्टे चकना। बताओ, ये तो इनका आंदोलन वालों का हाल है। फिर कहते हैं कि हमारे ऊपर सबसे ज्यादा दुनिया में जोक्स है तो इनके ऊपर बनते हैं। अब नहीं बनेंगे तो क्या बनेंगे सर, आप बताइए।
और जो एक्चुअल सरदार हैं सर, जो एक्चुअल किसान हैं, वो सारे के सारे समझते हैं कि ये आंदोलन है ही नहीं। अब तो सरदारों ने बोलना शुरू कर दिया, यहाँ से हम बिहार के, यूपी के लोगों को बाहर भगा देंगे। अब सरदारों ने बोलना शुरू कर दिया कि अगर उन्होंने आपको भगाना शुरू कर दिया, क्योंकि सरदार पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, पूरी दुनिया में बिजनेस करते हैं, अगर वहां पर सरदारों को बाहर निकालना शुरू कर दिया फिर क्या होगा? मैं आपको दिखाता हूँ वो वाली वीडियो भी, छोटा सा वीडियो है दस सेकंड का।
ਨੂੰ ਛਿੱਤਰ ਮਾਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਉੱਥੇ ਦੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਬਿਹਾਰ 'ਚ ਤੁਹਾਡਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੌਣ ਹੈ ਯੂਪੀ 'ਚ? ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਛਿੱਤਰ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਤਰਾਈ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ, ਫਿਰ ਕੀ ਕਰੋਗੇ? ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਤਾ, ਫਿਰ ਕੀ ਕਰੋਗੇ? ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਵਰਲਡ 'ਚ ਆਪਣਾ ਇਮੇਜ ਖਰਾਬ ਕਰਤਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਆਪ ਹੀ ਬਣ ਜਾਣਾ। ਬਈਏ ਤੁਸੀਂ ਭਜਾ ਦਿਓ, ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨ ਤੁਸੀਂ ਭਜਾ ਦਿਓ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਤੁਸੀਂ ਭਜਾ ਦਿਓ, ਤੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਢਾਈ ਟੋਟਰੂ ਰਹਿ ਜਾਏ ਜੇ, ਤੇ ਪਾਣੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੀਣ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਡੇ ਭੱਜ ਗਏ ਸਾਰੇ, ਤੇ ਆ ਬਣ ਗਿਆ ਖਾਲਿਸਤਾਨ। ਸਭ ਸੱਤਰ ਸਾਲ ਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਸੱਤਰ ਅੱਸੀ ਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਸੀ ਪਚਾਸੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਂਝ ਬੰਦਾ ਚੱਲ ਵੜਦਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਅੱਜ ਤੋਂ ਦਸਾਂ ਸਾਲਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੱਠ ਸਾਲ ਤੋਂ ਘੱਟ ਬੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣਾ।
सर कितनी सही बात बोली इन्होंने।
देखिए मध्य प्रदेश में ये सही कह रहे थे कि मध्य प्रदेश में अशोकनगर और गुना जिले के आसपास बहुत उपजाऊ जमीन है और सीहोर में भी, सीहोर का गेहूं पूरे हिंदुस्तान में मशहूर है, बल्कि दुनिया में मशहूर है। तो मैक्सिमम खेत जो है सरदारों के हैं। अभी कटाई होगी तो ये जो हार्वेस्टर आते हैं ये पंजाब से आते हैं। हार्वेस्टर नहीं आने दिए जाए और इनकी फसल खड़ी की खड़ी रह जाए और इनको मार मार के भगा दिया जाए उत्तर प्रदेश से। गन्ने के इनके मिले हैं, गन्ने के खेत उन्होंने लगा रखे हैं, इनका क्या हाल होगा? ये भूल जाते हैं कि इनके साथ वही व्यवहार हो सकता है जो ये दूसरों के साथ करना चाह रहे हैं।
हम्म सर यही नहीं है, जो एक्चुअल किसान है, जो फार्मर है कि, पंजाब का, वो भी बोल रहा है कि ये तो आंदोलन किसानों का है ही नहीं। मैं वो भी दिखा देता हूँ, लोगों को पता होना चाहिए कि ये आंदोलन क्या है। वो बोल देते हैं भी एम एस पी क्यों नहीं दे रहे हो, सरकार क्या कर रही है। पहले आप सुन लीजिए कि एक्चुअल आंदोलन है किसका।
ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਬਣਾ ਦਿਆਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਵੀ ਉਹ ਉੱਥੇ ਕਿਸਾਨ ਬੈਠੇ ਆ, ਉਹ ਕਿਸਾਨ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹਾਲਾਤ ਇਹ ਬਣੇ ਆ। ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਆ ਗੁਰੂ ਦੇ, ਉਹ ਐ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ। ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਦੇ ਬੜੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਾਲ ਤੇ ਨਰਮਾਈ ਨਾਲ ਚੱਲਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਆ ਨਾ?
सर इससे और क्लैरिटी क्या होगी? एक्चुअल किसान है वो पंजाब का, जो बोल रहा है कि किसान का आंदोलन नहीं है, तो लाउड स्पीकर लगा के नशेड़िए लोग हैं जो जाकर वहां पर उर्दम मचा रहे हैं और कुछ भी नहीं।
अब देखिए सब्जेक्ट से हट हट के लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं, वो कह रहे हैं सहारा का पैसा कब मिलेगा।
सर मैं इसलिए लेता ही नहीं क्वेश्चन, आप उसको छोड़ दीजिए।
भाई हम बात खेत की कर रहे हैं, हम बात खेत की कर रहे हैं, ये लोग खलियान में पहुंच जाते हैं।
लोग बोलते हैं जो क्वेश्चन, तो इसलिए सर रिएक्शन की जरूरत नहीं है, ये अपना भड़कते रहेंगे। जब तक जब सब्जेक्ट है उसके ऊपर बोलेंगे, I will definitely take question, मैं लेता भी हूँ, लेकिन उसके बाद पॉसिबल नहीं है, otherwise will be diverting. Sir जो एक, एक, एक बोला है इन्होंने किसानों ने, बिल्कुल सही बोला है कि ये किसान आंदोलन है ही नहीं, और इसीलिए सरकार को भी मालूम है कि ये आंदोलन किसी और का खिला फैलाया हुआ है, सिर्फ इसलिए कि आग लगी रहे। और सरकार ने भी बड़ी खूबसूरती से उनके साथ नेगोशिएशन करी है, कुछ दे दिया कुछ छोड़ दिया, और जो भाषा इस्तेमाल की होगी उनके लिए वो उनके चेहरों पर समझ आती है। सर ये काम ऐसे ढीलापन में नहीं होता है जैसे ढीलापन कांग्रेस ने पचहत्तर सालों में भारत में दिखाया। हमने देखा Kejriwal भी वही काम कर रहा है भारत के अंदर। ढील इतनी है कि रोहिंग्या वालों को जबरदस्ती बुला बुलाकर बसाया जा रहा है, पब्लिक पार्क्स टेक ओवर कर लिए हैं उन्होंने, और जीना हराम कर दिया दिल्ली वालों का। दिल्ली वालों कैसी रही आज आम आदमी पार्टी की आपकी सरकार? आपको थोड़ा सा चेहरा दिखा देता हूं जो आप ही के लोगों ने बनाया है, और मैं दाद देता हूं ऐसे हिंदुओं के लिए, सनातनियों के लिए, जो हमारे तक ये वीडियोस पहुंचाते हैं कि अपने शो के ऊपर दिखाइए। मैं आपको दिखाता हूं आपका चेहरा, आपकी गवर्नमेंट का, आम आदमी पार्टी का।
ये रोहिंग्याओं का कब्जा किस तरह बढ़ता जा रहा है यहाँ सीमापुरी की तरफ। ये देखिए पार्कों पे भी इन्होंने अपने कब्जे कर लिए हैं, डी डी ए के पार्क हैं। और ये देखिए ये कैसे भर भर के आ रहे हैं। ये देखिए, ये देखिए ये पूरी कॉलोनी रोहिंग्याओं ने कब्जा कर ली है। एल जी साहब इस पर संज्ञान ले, नहीं तो अगला नूह दिलशाद कॉलोनी और सीमापुरी के पास ही होगा और ये जल्द होने वाला है। कई लोगों की मतलब गुप्त सूचनाओं से सुनने में भी आया है कि ये लोग कुछ ना कुछ बड़ी वारदात करने।
सर ओपनली उन्होंने सारे पार्क, पब्लिक पार्क्स को टेक ओवर करना शुरू कर दिया और कोई रोक टोक ही नहीं है सर। और जब इनके रोक रोकने जाएंगे तो वही सूंघो मूतो वाले एकदम से उसके ऊपर स्टे दे देंगे कि इनको हटाना नहीं है क्योंकि ये तो हमारे प्रिय मोमिन है। सर इसका इलाज क्या है?
देखिए एक हमारी व्यूअर है सुषमा कुलकर्णी जी, उन्होंने पूछा था पंजाब के लिए बी जे पी का क्या प्लान है, बंगाल में क्या हो रहा है। भाई साहब वोट देने वाले आप लोग, आप लोग से मेरा मतलब हम हिंदू लोग हैं, परसेंटेज हिंदुओं का ज्यादा है। पंजाब में आप दो सौ रुपए में बिक गए, बंगाल में आप ममता के डर से बाहर नहीं निकलते हैं। जब आप डर के वोट नहीं करोगे, घर में घुसे रहोगे, आप पच्चीस पच्चीस पचास पचास रुपयों के लिए साड़ी के लिए साला बिक जाते हैं, तो क्या आप किस बी जे पी कहाँ कहाँ जाएगी? आप खुद क्यों नहीं करते हैं? आपने क्या किया सत्तर साल में? आप कुछ नहीं कर पाए। आज बी जे पी सरकार कर रही है तो आप उससे प्रश्न पूछ रहे हैं। आप में से कितने लोगों ने कांग्रेस सरकार से प्रश्न पूछे? दो हज़ार तेरह चौदह तक आपने कितने प्रश्न पूछे आज मुझे बता दें।
किसी के पास कोई जवाब नहीं होगा।
सर छोड़ दीजिए इसको, आप इनको इसका क्वेश्चन का कोई आंसर नहीं है, क्योंकि हिंदू समझना ही नहीं चाहता, इसलिए वीडियोस बना रहे हैं हम लोग इनको जगाने के लिए। और जो ये रोहिंग्या का अभी जो हिंदू जागा हुआ है, उन्होंने ही ये वीडियोस को हमारे साथ शेयर किया है, इसलिए हम दिखा रहे हैं इसको कि आम आदमी पार्टी वाले कैसे रोहिंग्या वालों को अभी पंजाब में भी बसाना शुरू कर दिया सर, जैसे दिल्ली में कर रहे हैं। सारे के सारे पब्लिक पार्क्स इन्होंने टेक ओवर करने शुरू कर दिए, ताकि गवर्नमेंट की जगह है, टेक ओवर करते रहो, अपने बाप का माल है। सर इसका हल क्या होगा?
इसका हल तो ये है कि पब्लिक ही निकालेगी, आ जाए सड़कों पे, दम है तो आ जाए। मुसलमान कैसे आ जाते हैं? हल्द्वानी में आपने देखा नहीं, इलीगल जमीन पे कब्जा किया तो सरकार हटाने आई तो कैसे आ गए, तो कितनी तोड़फोड़ मचा दी थी। ये तो आपका लीगल है, हर कॉलोनी में पार्क की जगह छोड़ी जाती है, आपके पार्क पे कब्जा हो रहा है और आप चुपचाप देख रहे हैं, वीडियो बना के भेज रहे हैं। ये देखिए, ये हिंदू की सबसे बड़ी कमी है। वीडियो बना के आप एल जी से अपील कर रहे हो, आप जिस कॉलोनी में ये कर रहे हैं, जो सोसाइटी में कर रहे हैं, वहां के लोग इकट्ठे होकर क्यों नहीं इसका विरोध कर रहे हैं?
सही बात है, कोई विरोध नहीं है, कोई भी रोक टोक नहीं है। सर हमने देखा कि अब जैसे आप कई बार बोल देते हो कि भी हिंदू बाहर क्यों नहीं आता वेस्ट बंगाल में। अब वेस्ट बंगाल के अंदर दादागिरी इतनी है कि कोई भी इलेक्शंस होते हैं वहां पर, वहां पर गुंडे बैठे होते हैं टी एम सी के। आपको मालूम है कि ये बार बार बैलेट पेपर की बात करते हैं कि भाई बैलेट पेपर होना चाहिए, हम ई वी एम नहीं लेंगे। उनको भी मालूम है कि ई वी एम हैक नहीं हो सकती, बैलेट पेपर हैक हो सकता है। कैसे हैक होता है वो भी दिखाता हूँ।
হ্যাঁ, এইভাবে ছাপ্পা ভোট দিও না। তুমি এতদিন ধরে বলছো যে বৌদি আমি তোমার পাশে আছি, বৌদি আমি তোমার পাশে আছি বলেই যাচ্ছে, এটা তুমি কি করছো? এছাড়া তো কোনো উপায় নেই না। উৎপল ঢালি তো এক নম্বরে চোর, উৎপল ঢালি এক নম্বরে চোর, এটা জানাই ইয়ে ছিল যে উৎপল ঢালি যখন এইখানে আছে এখানে চুরি হবেই হবে, ঠিক আছে?
वेस्ट बंगाल में जो पंचायत के चुनाव हुए थे उसमें जो धांधली हुई थी, ये उसका वीडियो है।
यस सर, इसलिए बार बार बोलते हैं हमें बैलेट पेपर चाहिए ताकि खुलकर हम लोग अपनी वो जो है धांधली कर सकें। सर यही तो इनका प्लान है। और हिंदू है कि बोलता ही नहीं। हम यहाँ पे वीडियोस दिखाते हैं, हमें मालूम है कि इसके ऊपर कई लोगों ने स्ट्राइक लगवानी है, लेकिन परवाह नहीं है। क्यों? देश के लिए कर रहे हैं। और इस चीजों को हम गवर्नमेंट तक भी पहुंचाने की पूरी कोशिश करते हैं। मैं भी लगा हूं और पंचोली जी बहुत हेल्प करते हैं इन चीजों को गवर्नमेंट के ऑफिस तक पहुंचाने के लिए। और आप लोग जब तक आप खुलकर बाहर नहीं आएंगे तब तक कोई हल नहीं निकल सकता। हिंदुओं अब उठ जाओ, वरना ये तो टेक ओवर करने वाले ही हैं। सर आपका आखिरी टेक, बाकी शाम को करेंगे।
आखिरी टेक ये है, आखिरी टेक कल जो मोदी जी ने भाषण दिया था उसने उसमें उन्होंने कुछ बातें बोली थी कि बी जे पी की सरकार क्यों आनी चाहिए।
हम्म हम्म
मैं आपको बता रहा हूं, भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई के लिए बी जे पी की सरकार आनी चाहिए। चार सौ पार, अब की बार चार सौ पार।
फिर आपका महंगाई पे कंट्रोल करने के लिए बीजेपी की, मतलब एनडीए की सरकार, वो बीजेपी नहीं बोले, एनडीए सरकार चार सौ पार।
एनडीए।
देश के दुश्मनों के मन में डर पैदा करने के लिए, जो अभी डर रहे हैं कई लोग, उसके लिए आपको चाहिए बीजेपी एनडीए सरकार चार सौ पार। विकास की गति मेंटेन करने के लिए चाहिए एनडीए सरकार चार सौ पार। तो ये कुछ फार्मूले हैं, इसको दिमाग में घुसेड़ लीजिए, टेप करके रख लीजिए कि हमको ये चीजें ध्यान रखनी है। और आप लोग आते हैं उसके लिए आभार। कड़वी बातें बोलते हैं, हमको मीठी बातें बोल के आपको गुड़ी गुड़ी बनना नहीं है, ना पैसा कमाना है। महाराज आपको अच्छा लगे तो बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है, बुरा लगे तो कोई बात नहीं, थोड़ी सी मिर्ची ज्यादा खा लेना। जय भारत, जय श्री राम।
जय श्री राम। आज थोड़ा सा मैं क्वेश्चन नहीं ले पाया because एक एजेंडा था कि भी हिंदुओं को जगाने के लिए, जो हिंदू ही काम कर रहा है, आपको दिखाने के लिए कि कैसे अब हमारे जैसे लोग कैसे जुड़ते जा रहे हैं, कैसे जगा रहे हैं एक दूसरे को। तो आप भी जागिए, जागकर अपने देश को बचाइए। ये सेकुलर बनने का जो ढोंग है हमारे सर के ऊपर कांग्रेस की तरफ से डाला गया, इसको छोड़ दीजिए, इसमें हमारा ही नुकसान है। शाम को अगर आए तो मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे नुकसान हमें हो रहा है, वो वाली वीडियोस भी मैं आपको दिखाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। सर जय श्री राम।
जय श्री राम, जय भारत।